आपको आपको आज ब्रीन इफेक्ट रिमूब करना बताऊंगी उनसे किसी और टाउं के साथ कैसे अजसे करते हैं कि पताऊंगी तो चलते हैं वीडियो के पर देश्ट मेरे पास इस वीडियो पड़े गिया है ब्रीन स्कीन की मैं उसको अपनी फाइल में आपको बताया था अगर हम टाइम लाइन पर करेंगे तो सारे के सारे पोजिशन्स जनरेट हो जाएंगी यह मैंने इंपोर्ट कर दिया अब यहां से इतना कट कर लेते हैं कि यहां से ग्रीन इफेक्ट शुरू होता है यह दिखिए ही बर्ड का इ इसकोब अपने होता है रीने में हम लोग उने बसको यूज़ करना और आप सअच करें इफेक्ट में जाके और को यह हमाया पास अल्टा कीई है इसको डबल क्लिक इसकी कर सकते हैं, यहां से आप आइल ड्रॉपर पकड़ें, लिट कर लिया और यह ब्लू हो चुका है, और यहां पर घ्री पर जाके इसको फिल करते हैं, तो देखिए, अब यह हो गया है कि वह रिमू हो गया है, एक तरह से यह वीडियो ट्रांस्पेरेंट हो चुकि है, यह वीडियो उठा लेती हूँ, यहां से, यह वीडियो मैंने यहां पर रख दिया, लेकिन यह उपर आ रही है, क्यों हम लोगे ने जो बहुत साली वीडियो है, उसको जो क्लीन तक रिमूव कर दी है, उसको उपर हो ना चाहिए, और बैग्रांड को हमेशा नीचे होना चाहिए, बैग्रांड के लिए हमेशा नीचे होने चाहिए, यह आपको पॉइंट सी आद रखने पड़ेंगे, अब जैसे कि यह बर्ड्स की लेर है, इसको मैं वीडियो के उपर ले जाती हूँ, और इस लेर को मैं तो नीचे कर ले है, और यह देखिए, अगर हम लोगी वीडियो चलाएं करें, तो यह हो जाता है कि आप किसी भी, अगर आपने कोई अपनी वीडियो के ना रहे है, आप ग्रीन स्क्रीन के सामने ख़़एंगे, इसको रिकॉल करें, आप प्रीमेर पर अपनी ग्रीन स्क्रीन रिमूब करके इरीन डिलीट सरके अल्टरा-फी के तूढ आप किसी और बैगरांड के साथ में आप को एचज़ कर सकते हैं, तो यह होगया कि हम लोग कैसे इर्टरा-फी दाब में कैसे ग्रीन स्क्रीन गीक करते हैं, और कैसे किसी और बैगरांड पर अपने आपको या कोई भी आज का लेक्चर इंट्रस्टिंग था अब नेक्स लेक्चर में में आपको मजीद है डॉप्री में तो किस किस तरह के एडिटिंग हो सकते हैं वो मजीद बताऊं लिए आज के लिए अलहां आज के लिए अ आज के लिए।